जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए पहला पतरस अध्याय पाँच आयत आठ। First Peter chapter five verse eight आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। यहाँ पर पतरस उन विश्वासी भाई बहनों के लिए ये चिट्ठी लिखता है जो अलग अलग जगह में तितर बितर होकर रह रहे थे। पतरस चाहता है कि उनकी चिट्ठी के द्वारा विश्वासी भाई बहन प्रभु में दृढ़ रहे और उनके लिए पतरस कुछ प्रैक्टिकल बातों को लिखता है, जैसे प्रभु में उनकी पदवी क्या है, परिवार में कैसे रहना है, ये सारी बातों को पतरस उनको लिखकर समझाता है। और साथ में अंतिम अध्याय आते ही पतरस विश्वासियों को समझाता है कि हमें सचेत रहना है और जागते रहना है। दूसरे एक अनुवाद में लिखा है कि हमें संयमी रहना है और जागते रहना है, मतलब हमें अलर्ट रहना है। क्यों हमें सचेत रहना है उसका कारण भी दिया है, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है किसको फाड़ खाए। पतरस विश्वासियों को समझाता है कि हमारा एक दुश्मन है, हमारा एक विरोधी है और वो है शैतान। शैतान का एक ही मकसद है और वो ये है कि प्रभु में बढ़ने वाले भाई बहनों को विश्वास से गिराया जाए। शैतान को मालूम है कि हमारे जीवन में हम लोग कहाँ पर कमजोर हैं, हमारे जीवन में कहाँ पर हम बार बार गिरते हैं, और शैतान उसी एरिया पर हम पर वार करता है। और शैतान चाहता है कि इस वार को हम ना समझे कि वो शैतान की ओर से है, लेकिन हम लोग एक दूसरे पर दोष लगाते हैं, हालातों पर दोष लगाते हैं, हमारे जीवन पर हम दोष लगाते हैं, हमारे परिवार पर हम दोष लगाते हैं और धीरे-धीरे हम विश्वास से घिर जाते हैं। मेरे प्रियो, बहुत से वक्त हम लोग जीवन में बहुत संघर्ष को अनुभव करते हैं, लेकिन हमें ये समझना है कि बहुत सारा संघर्ष शैतान हमारे जीवन में डालता है। बहुत से वक्त हम निराश हो जाते हैं, हम उदास हो जाते हैं, या फिर हमारे अंदर एक चिड़चिड़ापन आ जाता है, हमारे अंदर एक शांति की कमी को हम महसूस करते हैं, या फिर हमारे अंदर गुस्सा आता है, इतना गुस्सा कि हम ऐसी ऐसी बातों को बोल देते हैं या ऐसी बातों को कर बैठते हैं कि उसके बाद हमें प्रार्थना करने का मन नहीं होता है।
बहुत से वक्त हम लोग एक दूसरे के साथ का व्यवहार पर ध्यान नहीं देते हैं, हम दूसरों को माफ नहीं कर पाते हैं, दूसरों के बारे में हम बुरा सोचते हैं, जलन को रखते हैं, हम दूसरों के उन्नति को नहीं देख पाते हैं। ये सारा विचार कौन हमारे अंदर डालता है? ये शैतान डालता है। और शैतान चाहता है कि इन विचारों पर हम सोचते रहें और हम प्रभु से दूर हो जाएं। देखिए, शैतान अय्यूब पर हमला करता है। सबसे पहले शैतान ने अय्यूब का संपत्ति पर हमला किया। अय्यूब के पास जो कुछ था सब कुछ नष्ट हुआ। अय्यूब के बच्चे भी खत्म हो गए। फिर अय्यूब के शरीर पर हमला हुआ। अय्यूब की पत्नी भी साथ नहीं दे पाई। देखिए शैतान का चाल कैसा है। अगर हम भी पहचान ले कि शैतान हमारा परिवार पर भी वार करता है, तो हमारे परिवार में बहुत सारे तू तू मैं मैं या लड़ाई झगड़ा या मिसअंडरस्टैंडिंग्स को जो है हम लोग दूर कर सकते हैं। शैतान नहीं चाहता है कि पति पत्नी प्रेम से रहे। शैतान नहीं चाहता है कि बच्चे माँ बाप की आज्ञा को माने। शैतान नहीं चाहता है कि माँ बाप बच्चों के साथ बैठकर उनको प्रभु के वचन को समझाए। इसलिए शैतान हमें अलग अलग बातों में व्यस्त कर देता है। आज हमारे पास मोबाइल है, हम लोग मोबाइल पर समय बिताते हैं, या फिर हम टीवी के सामने बैठ जाते हैं, या फिर हम लोग बाहर कुछ ना कुछ करते रहते हैं, लेकिन प्रभु के वचन के अनुसार हम नहीं जीते हैं। कौन जीत रहा है यहाँ पर? शैतान जीतता है और हमारा विश्वास ढीला हो जाता है। मेरे प्रियो, बहुत दुख की बात है, आज बहुत सारे लोग जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया और विश्वास की यात्रा को शुरू किया, कहीं ना कहीं बीच रास्ते में आकर उनका विश्वास को उन लोगों ने छोड़ दिया है। क्यों छोड़ा है? क्योंकि शैतान ने उन पर वार किया और वो लोगों ने नहीं पहचाना कि हमारा ये विश्वास की दौड़ पर वार हो रही है, और उन लोगों ने विश्वास को त्याग दिया। यूहन्ना दसवां अध्याय और दसवीं आयत में हम पढ़ते हैं शैतान के बारे में कि चोर किसी और काम के लिए नहीं, लेकिन चोरी करने, घात करने और नष्ट करने के लिए आता है। मेरे प्रियो, आज हमारे परिवार पर ध्यान दे, हमारे लाइफ पर ध्यान दे, हमारे जॉब पर ध्यान दे। कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहां पर हम बार-बार गिर जाते हैं और उसके बाद हमको ऐसा लगता है कि हमें प्रार्थना करने का मन नहीं होता है, वचन पढ़ने का मन नहीं होता है, तो उस एरिया के लिए आप प्रार्थना कीजिए। हो सकता है आपका एक दोस्ती ऐसा है जिसके कारण आप उस दोस्ती में उलझ गए हैं और आपको मालूम है वो गलत है, लेकिन फिर भी उसमें से निकल नहीं पा रहे हैं। या हो सकता है आप कोई गलत रिश्ते में अपने आप को फंसा दिया होगा। हो सकता है आज पति पत्नी डिवोर्स तक पहुंच गया है। क्यों? क्योंकि हमने हमारी आत्मिक आंखों को नहीं खोला, नहीं पहचाना कि हम लोग एक युद्ध में हैं। हमारा विरोधी शैतान शेर के समान, देखिए शेर तो नहीं है लेकिन शेर के समान इस खोज में है, हमारा पीछे घूमता है ताकि हमको खत्म कर दे, हमको नष्ट कर दे, हमको घायल कर दे। जब हम एक दूसरे को माफ नहीं कर रहे हैं तब हम अंदर ही अंदर घायल हो रहे हैं। हमें पहचानना है ये शैतान का तरीका है।
जब हम प्रभु के दासों के खिलाफ, दासियों के खिलाफ बातें करते हैं, हमको पहचानना है कि ये शैतान का षड्यंत्र है, शैतान का चाल है, जिसके कारण हम प्रभु से दूर हो रहे हैं। हम इन बातों को नहीं जानते हैं, पहचानते हैं। मेरे प्रियो, आज हमारी आत्मिक आँखें खुल जाए, हम समझ पाए कि शैतान हमारे खिलाफ हमेशा युद्ध करता है, ताकि हम विश्वास की दौड़ को दौड़ना बंद कर दें। मेरे प्रियो, यीशु मसीह ने हमारे लिए बहुत बड़ी कीमत चुकाया है और हमें उद्धार दिया है। इस बुलाहट को, इस आशा को बहुत बहुमूल्य समझते हुए हमारे मसीही जीवन के इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएँ। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ। वचन सुनने वाले हर एक भाई बहन पर आपका आशीष का हाथ होने पाए। परमेश्वर, इस मसीही जीवन में हम लोग सचेत होने पाए, हम लोग जागते रहने पाए। परमेश्वर पिता, हम लोग आत्मिक रीति से सोने वाले नहीं परमेश्वर पिता, लेकिन हमारी आत्मिक आँखें खुली रहने पाए ताकि हम पहचान पाए कि शैतान कहाँ से वार कर रहा है। प्रभु जी, आज मिलकर हमारे व्यक्तिगत जीवन के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी। वचन सुनने वाले इन प्यारे भाई बहनों को आप सुरक्षित रखना प्रभु जी। शैतान किसी भी रीति से उनका मन को हमला करने नहीं देना परमेश्वर। उनके मन को आप सुरक्षित रखना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। उनके शरीर को आप सुरक्षित रखना, उनके आत्मिक जीवन को आप सुरक्षित रखना, उनके परिवार को सुरक्षित रखना, उनके बच्चों को, उनके माँ बाप को, उनके भाई बहनों को परमेश्वर आप सुरक्षित रखना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी। परमेश्वर पिता, आप हमें बलवंत कीजिए प्रभु जी, ताकि हम शैतान का सामना करने वाले लोग बन जाएँ। हम डर कर भागने वाले नहीं प्रभु, लेकिन हमारे अंदर हिम्मत और बल देना परमेश्वर पिता। आपने हमारी प्रार्थना सुन ली, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।